नमस्कार दोस्तों, welcome back to civil outlook. तो आज हम बात करने वाले हैं NCL में हो रहे करप्शन के बारे में, ठीक है। हम लोग इस वीडियो में एक कंक्लूजन भी पहुंचेंगे। मैं कंफर्म नहीं कर रहा हूं कि जो करप्शन के एलिगेशन लगे गए हैं NCL पे वो सही है या गलत है, ठीक है। हम लोग एक, एक केस स्टडीज़ पे बात करेंगे, जो पिछले हिस्ट्री की बात करेंगे और जो स्टूडेंट्स के कमेंट आए थे उन्होंने जो अपना एक्सपीरियंस शेयर किया एग्जामिनेशन में उसकी बात करेंगे और एक कंक्लूजन पे पहुंचेंगे और साथ ही आप से भी बात करेंगे कि आप लोगों को करना है क्या, ठीक है। आप लोगों को कुछ करना है या नहीं करना है कि हाथ पे हाथ धर के बैठे रहना है, ठीक है। कुछ केस स्टडीज़ के बारे में हम लोग बात करेंगे, ठीक है। पहले हम लोग NCL में करप्शन की हिस्ट्री को निकालते हैं, ओके, क्योंकि किसी भी केस स्टडी से पहले उसकी जो हिस्ट्री है उसको निकालना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो मैंने कुछ रिसर्च करा था जो NCL के बारे में, करप्शन के बारे में, ओके, NCL में जो करप्शन है उसके बारे में। तो मुझे बिलीव नहीं हुआ कि NCL में करप्शन इतने बड़े लेवल पे पकड़ा जा चुका है, ठीक है। ये रिपोर्ट देख रहे हैं आप लोग, जितना भी डाटा उठाया गया वो नेट से उठाया गया और नामी पेपर से उठाया गया है, नामी मैगजीन से उठाया गया है, किसी भी छोटे मोटे न्यूज़पेपर से नहीं उठाया गया है। तो आप नेट पे जाके सर्च कर सकते हैं NCL करप्शन, तो आपको बड़े-बड़े न्यूज़पेपर में आर्टिकल्स मिल जाएंगे जो इसके रिगार्डिंग थे, ओके। तो ये, ये है 2011 अक्टूबर 25 का न्यूज़पेपर है, ठीक है। CBI raids NCL CMD's official, ठीक है। या और नीचे लाइन में देखिए आप, cases of corruption registered against Singrauli unit CMDs and two deputy chief engineers. देखिए सीएमडी कितना बड़ा पद होता है, सीएमडी एक बहुत बड़ा पद होता है और चीफ इंजीनियर वो भी डिप्टी चीफ इंजीनियर, उसके अगेंस्ट करप्शन के केस रजिस्टर करना सीबीआई ने करा, ठीक है। ये केस है, यानी कि कितना बड़ा करप्शन हो रहा है, कितने लेवल पे हो रहा है। करप्शन तो हो रहा है लेकिन कितने बड़े लेवल पे हो रहा है, ठीक है, छोटे लेवल पे नहीं बड़े लेवल पे हो रहा है, ठीक है। अब बात करते हैं दूसरे पॉइंट की, तो ये है CBI arrest NCL official in bribery case, ठीक है। A senior NCL limited official was arrested for allegedly demanding and accepting a bribe from a contractor to clear a pending bill, a CBI official said on Sunday, ठीक है। और भाई कितने की उन्होंने मांगी थी, दस हज़ार की, ठीक है, यानी कि करप्शन यहाँ भी हो रहा है, ठीक है। ये बात है हमारी 2018 की, यानी कि ताज़ी ताज़ी बात है और 9 सितंबर की बात है, एक तरह से कह सकते हैं, और दो ढाई साल ही हुए हैं मोटे तौर पे, ओके। अब बात करते हैं थर्ड केस की, ठीक है। जो थर्ड केस आया था ये है आपका 2014, यानी कि 11 में हो गया, 14 में हो गया, 18 में हो गया। 14 में हो गया वो क्या, CBI arrest NCL deputy GM, GM, GM के छोटी पोस्ट है नहीं, बड़ी पोस्ट है, अरेस्ट करती है in Madhya Pradesh for taking bribe, यानी कि NCL में करप्शन तो नंबर 1 है, इन केस स्टडीज़ से हमको पता चल गया NCL में करप्शन तो नंबर वन है। ओके, अब बात आ रही है प्रेजेंट टाइम पे जो एलिगेशन लग रहे हैं। प्रेजेंट टाइम में हम लोग कंफर्म नहीं कह सकते जब तक प्रूफ नहीं हो जाता कि करप्शन हो रहा है या नहीं हो रहा है, ठीक है। लेकिन जो एलिगेशन लग रहे हैं, आप देखोगे एमपी की न्यूज़पेपर उठा के, तो वहाँ पे जो एलिगेशन लगे हैं वो लगे हैं NCL पे, ना कि ये बोला गया है कि आउटसाइडर जो है नकल कर रहे हैं, जो ब्लूटूथ से पकड़े गए हैं वो आउटसाइडर हैं। लेकिन आरोप कहाँ लग रहा है? आरोप लग रहा है NCL पे, ठीक है। देखिए, जब कंपनी पे आरोप लगता है तो बात अलग है, अगर करप्शन हो रहा है अंदर के लेवल पे तो आप कुछ नहीं कर सकते, ठीक है। क्योंकि जो स्टूडेंट्स ने बोला कि जो ब्लूटूथ से नकल कर रहे थे वो तो पकड़े गए, तो वो तो चोर साबित हो गए क्योंकि वो आउटसाइडर थे, ठीक है। उन्होंने बाहर से नकल करने का प्रयास करा हो, ठीक है, वो पकड़े गए। और जो नहीं पकड़े गए वो चोर नहीं, जिन्होंने नकल कर ली वो पकड़े नहीं गए तो वो चोर नहीं, ठीक है। एक बात ये हो गई, यानी कि उसमें भी कैंडिडेट्स ऐसे होंगे जिन्होंने नकल कर ली वो बच गए। हो सकता है भाई, होता है, क्योंकि हंड्रेड परसेंट कोई भी आइडियल केस नहीं है कि सारे के सारे चोर पकड़ लिए पकड़ लिए गए। ओके, अब बात करते हैं जो NCL पे आरोप लग रहा है कि NCL अंदर से धांधली कर रहा है, ये आरोप NCL पे, ये एक आरोप लग रहा है NCL पे कि NCL अंदर से धांधली कर रहा है। और ये बच्चे लगा रहे हैं, बच्चे किस तरह लगा रहे हैं, बच्चे की कमेंट आ रहे हैं कि अब हम लोग अंदर जा रहे हैं एग्जामिनेशन हॉल में तो कोई भी चेकिंग नहीं हो रही है, ठीक है, कोई किसी को किसी भी तरह चेक नहीं कर रहा है। और जो आपको पेपर मिला था तो पेपर में ये बोला जा रहा है कि प्रॉपर सील नहीं थी, स्टेपल करके ही दे दिया गया था। प्रॉपर सील यानी कि एग्जामिनेशन हो रहा है या फिर मजाक हो रहा है, यहीं से समझ में आता है कि एक फॉर्मेलिटी, जब चीज़ें फॉर्मल वे में हो ना कि बस हमको तो कराना है, तो ये समझ लिए एवरीथिंग is set, सब काम पहले से सेट है। एक फॉर्मेलिटी होती है ना गवर्नमेंट को शो करने की कि हम एग्ज़ाम करवा रहे हैं, हमने एग्ज़ाम करवाया, तो ये सिर्फ शो करने के लिए होता है कि we have conducted the exam, हमने एक रेस्पॉन्सिबिलिटी अपनी कंप्लीट कर ली, लेकिन एवरीथिंग is set already, ठीक है। अगर ऐसा हो रहा है कि वहाँ पे सील भी नहीं है, ठीक है, एक पिन करके दे दिया है, जैसे कि एक कॉमेडी चल रही है, एक एग्ज़ाम नहीं मजाक चल रहा है, एक प्रॉपर वे से एग्ज़ाम नहीं करवा रहे हैं, करवा तो सकते हैं क्योंकि एक पीएसयू कंपनी है NCL, ठीक है, सबको पता कि एग्ज़ाम किस तरह होता है, लेकिन किस तरह चीज़ें प्रेजेंट करी जा रही हैं वहाँ से, और स्टूडेंट्स के जो आरोप हैं कि भाई एक स्टेट हरियाणा, आरोप लग रहा है कि हरियाणा स्टेट के 164 प्लस कैंडिडेट्स, 90 प्लस, एक ही स्टेट के बच्चे 90 प्लस कैसे लेके आ सकते हैं? मतलब लाते भी हैं 164 कैंडिडेट 90 प्लस लाते हैं, बड़ी बात है, लेकिन अगर लाते भी हैं तो सब सब एरिया से होने चाहिए। पर्टिकुलर एक ही स्टेट, ना यूपी ना एमपी, सिर्फ हरियाणा के बच्चे 164 स्कोर कर रहे हैं, ये आरोप लग रहे हैं।
ठीक है, ये आरोप है। और कॉल रिकॉर्डिंग भी सोशल मीडिया पे चल रही है, ठीक है। और आरोप हम नहीं लगा रहे, आरोप वहाँ के लोग लगा रहे हैं, ठीक है। और जो बीजेपी जो कि गवर्नमेंट है उसमें पॉलिटिक्स इंक्लूड होनी चाहिए। मैं बोलता हूँ कि गुड पॉलिटिक्स होनी चाहिए जिससे स्टूडेंट्स का भला हो, ठीक है। स्टूडेंट क्या करते हैं, पॉलिटिक्स नहीं करनी। अगर पॉलिटिक्स नहीं करोगे तो भला भी नहीं कर पाओगे। आपको पॉलिटिकल होना पड़ेगा, आपको पॉलिटिकल होना पड़ेगा, आपको बीजेपी पे आरोप लगाने पड़ेंगे, ठीक है। मैं यहाँ पे कोई पॉलिटिक्स बात नहीं करूँगा कि आप आरोप लगाओ ना लगाओ, कांग्रेस बीजेपी सपा बसपा, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन जो गवर्नमेंट, जो पार्टी गवर्नमेंट में है उस पर आरोप लगाना आपका अधिकार है। जब तक आप उस पर आरोप नहीं लगाओगे, क्योंकि अभी जो टाइम आने वाला है, इलेक्शन पे आने वाला है, ठीक है, जब तक आप सरकार पे आरोप नहीं लगाओगे तब तक सरकार ना सुनेगी ना जांच होगी। और जांच की सबसे बड़ी मज़ेदार बात निकल के सामने आई है, अभी मैंने आपको ये स्टडीज दिखा दी, यहाँ पे NCL के बड़े-बड़े अधिकारी पकड़े गए हैं, ठीक है। अब जो H E M M operator के केस में हुआ है, ठीक है, इसके केस में तो हो गया, हम कह नहीं सकते जो सिविल वाला केस है OVERSEER वाला, उसमें होगा या नहीं होगा, क्या हम कह सकते हैं? हो सकता है उसमें भी ऐसा केस हो गया हो, वहाँ भी मामला पहले से सेट हो, maybe, I am not confirming it, okay, पहले से मामला पहले से सेट हो गया हो, तो जांच किस तरह हो रही है? जांच में एक मजाक किया गया, भद्दा मजाक बोलूँगा मैं इसको, स्टूडेंट्स के साथ भद्दा मजाक किया जा रहा है, ठीक है। ये मतलब, और स्टूडेंट्स मान भी रहे हैं, जो H E M M operator वाले स्टूडेंट्स वो उसको मान भी रहे हैं। कितनी, मतलब आप समझ नहीं रहे, बच्चे या फिर कुछ करना नहीं चाहते, और करना तो चाहते हैं क्योंकि इतनी ठंड में वहाँ पे जाके प्रदर्शन कर रहे, करना तो चाहते हैं, लेकिन वो सही जगह सोर्स नहीं लगा रहे, सही जगह आवाज़ नहीं उठा रहे हैं, ठीक है। हो क्या रहा है, जो H E M M operator वाले बच्चे हैं उन्होंने जिला अधिकारी साहब को ज्ञापन दिया। जिला अधिकारी साहब ने क्या किया, जिला अधिकारी साहब ने सीधे NCL वालों को बोल दिया कि भाई ये ये आरोप हैं, आप इसमें कमेटी बिठाइए। और उन्होंने कितने आराम से कमेटी बिठा भी दी, हम लोग जांच करवाएंगे। भाई आरोप NCL पे लग रहे हैं और NCL ही जांच करेगा। क्या कॉमेडी सर्कस चल रहा है? क्या पीएसयू कंपनी है, गवर्नमेंट है, क्या चल रहा है? किसी को कुछ समझ में आ रहा है क्या? आरोप भी, आरोप भी आप पे लग रहा है, जांच ही आप करोगे, मतलब मैं ही करता मैं ही धरता, समझ रहे हो भाई? मैं कहूँ आपसे कि आप पे चोरी का आरोप है, अगर मान लो आपने चोरी करी भी है और आपके हाथ में चीज़ें दे दी जाए कि आप न्याय करो, तो कौन सा है अपने आप को फांसी चढ़वाएगा? कौन सा ऐसा फांसी चढ़वाएगा अपने आप को? हम लोग केस स्टडीज़ की बात करते हैं, हम पुराना केस उठाते हैं, 2016 का यूपी जल निगम करप्शन हुआ, थर्ड पार्टी ने एग्ज़ाम करवाया था, थर्ड पार्टी ने एग्ज़ाम करवाया था, वहाँ करप्शन हुआ था थर्ड पार्टी के थ्रू। जैसे टीसीएस कंपनी एक एग्जांपल के लिए बता रहा हूँ, वहाँ तो करप्शन होता नहीं है, ऐसी एक कंपनी थी ऑनलाइन एग्ज़ाम करवाने वाली, उसने एग्ज़ाम करवाया, वहाँ पे नंबर चेंज हुए बच्चों के, उन्होंने सर्वर से डाटा मार दिया डिलीट, जाँच हुई एक्सटर्नल, वहाँ पे ये नहीं बोला गया कि यूपी जल निगम के अधिकारी जाके जाँच करेंगे भाई साहब, वो आरती उतारी जाएगी उनकी, नहीं, वहाँ एक्सटर्नल जाँच हुई, पाँच साल बाद सबको लात मार के निकाल दिया, पाँच साल बाद सबको लात मार के वहाँ से निकाल दिया, जो जो करप्शन के साथ तो थे, लेकिन दुख ये है कि जिसके साथ जो ईमानदारी से बच्चे गए थे वो भी निकाल दिए गए। ठीक है, यानी कि करप्शन के खिलाफ अगर आप आवाज़ उठाओगे सही जगह, अगर एक्सटर्नल जांच हुई थी वहाँ पे तब पकड़े गए। लेकिन हाँ, इसमें एक और बात आती है कि जल निगम के अधिकारियों से मांगा गया डाटा कि भाई जो जो बच्चे आपने लिए थे उनका हम लोग को रिकॉर्ड दो, किसके कितने नंबर आए, तो जल निगम के लोगों ने फाइल ही गायब कर दी, फाइल ही नहीं है उनके पास, क्योंकि फाइल शो करेंगे अगर वो लोग तो और भी नाम चपेटे में आने वाले थे, क्योंकि फाइल शो करते सबके सही सही डाटा रिप्रेजेंट करते और बहुत ज़्यादा करप्शन पाया जाता, जिस जिसके साइन होते वो भी उसमें मरता। अब बात करते हैं यूपीपीसीएल की। यूपीपीसीएल का 2016-17 का केस है, ध्यान नहीं मुझको, लेकिन वहाँ भी करप्शन हुआ था, वहाँ भी एक अधिकारी पकड़ा गया था, वहाँ भी एक अधिकारी पकड़ा गया था करप्शन में। ठीक है, एक्सटर्नल जांच हुई थी, अगर वहाँ भी जांच हम लोग वहीं पे बैठा दी जाती है अंदर ही, ठीक है, अंदर सबका मेल मिलाव होता है, एक पीएसयू कंपनी एक ऐसा नहीं है कि अलग अलग कंपनी है, कंपनी में सबकी जान पहचान होती है और फिर क्या ही आपकी जांच होगी आप जानते हो। ठीक है, राजस्थान जेई एक्सटर्नल लीक हुआ, एक्सटर्नल लीक हुआ तो गवर्नमेंट ने जांच करवाई, पुलिस से, पुलिस की जांच हुई, जांच हुई, सबूत मिले और एग्ज़ाम रिकंडक्ट होगा, आरोपी पे जांच हो रही है, बहुत सौ को जेल भी हो चुकी है। ठीक है, अब क्या आपको लगता है भाई कि NCL पे आरोप है और NCL के लोग ही जांच करेंगे? NCL पे आरोप है, NCL के लोग ही जांच करेंगे, लेकिन बीजेपी की जो वहाँ के विधायक है सिंगरौली के और कुछ मेयर हैं, ठीक है, वो लोग सीबीआई जांच की बोल रहे हैं, कुछ बोल रहे हैं एग्ज़ाम कैंसिल करवाएंगे। भाई आप गवर्नमेंट में हो, ठीक है, आपने गवर्नमेंट को वोट इस वजह से नहीं दिया बच्चों कि ये करप्शन करें और गवर्नमेंट शांत बैठी रहे हाथ धो के। ठीक है, आने वाले समय में जो चुनाव होने वाला है अभी एक से डेढ़ साल बाद, तो गवर्नमेंट अब अपनी अच्छी छवि बनाने का प्रयास करती है। कोई भी गवर्नमेंट हो, बसपा सपा कोई भी, ठीक है, कोई भी गवर्नमेंट हो, सारी गवर्नमेंट ये करती है कि इलेक्शन से दो या डेढ़ साल पहले एग्ज़ाम करवाना चालू करती है, जिससे लोगों के दिमाग में जो ताज़ा ताज़ा तस्वीर है वो बनी रहे, किसकी अच्छी छवि की हम लोग रोज़गार दे रहे हैं। अब आप देखिएगा अभी कि अभी जो अभी यूपीपीसीएल का ए का फॉर्म निकला है, ठीक है, फिर जेई का भी निकलेगा, फिर यूपी जल निगम में, मतलब कि जब तक इलेक्शन नहीं हो गई तब तक जो भर्तियाँ वो निकलती रहेंगी, हो ना हो लेकिन भर्तियाँ निकलती रहेंगी। किसके लिए? दिखाने के लिए कि हम लोग रोज़गार दे रहे हैं। एक डाटा दिखाना पड़ता है गवर्नमेंट को। तो गवर्नमेंट क्या कर रही है? पॉलिटिक्स किसके साथ? आप लोगों के साथ। लेकिन आप लोग समझ नहीं रहे हैं। आप लोगों को एलिगेशन लगाने पड़ेंगे, एलिगेशन सही हैं, आपका अधिकार है एलिगेशन लगाना गवर्नमेंट पे, क्योंकि NCL पे क्या आप एलिगेशन लगाओगे? NCL के ऊपर कौन है? सेंटर में कौन है? बीजेपी। स्टेट में कौन है? बीजेपी। ठीक है, किसी के अब बायस नहीं होना है हम अपने को, ठीक है, कि बीजेपी सही है गलत है, हमको सिर्फ अपने काम से मतलब है, अदर पॉलिटिकल काम से मतलब नहीं है। हमको ये इसी से मतलब है कि NCL में जो भी घपला हो रहा है, अभी तो H E M M operator का है, ठीक है, क्या पता हो जो OVERSEER CIVIL वाला उसमें भी हो। तो जो जांच है सभी एग्जाम्स की, मैं एक की नहीं करा, क्योंकि करप्शन किसी एक में नहीं होगा। अगर मैं बोलूँ कि H E M M operator वाले केस में हुआ है तो सिविल वालों की डिमांड में कितना पैसा चलता सबको पता है, तो वहाँ भी करप्शन इससे ज़्यादा ही हुआ होगा अगर हुआ होगा तो। तो आपको करना क्या है, सभी को जितने भी स्टूडेंट्स ने NCL का एग्ज़ाम दिया है, वो अकाउंटेंट हो, टेक्नीशियन हो, केमिस्ट हो, ठीक है, सिविल वाले हों, सबको यूनाइट होना है, यूनाइट होना है और सबको सभी एग्ज़ाम, मैं नहीं कह रहा कि H E M M operator की करवाओ, जिस तरह आप सोच रहे हो कि ऑपरेटर वाले जिला अधिकारी को ज्ञापन दिया है, ज्ञापन और जिला अधिकारी जी ने कहा है कि अभी NCL वाले कमेटी बिठाओ, NCL वालों ने कमेटी बिठा भी दी है, वो खुद जांच कर लेंगे, अपने आप को बेगुनाह बता देंगे, ऊपर से सबूत आपको देने अगर आप दे सकते हैं तो। भाई सबूत कैसे दे दोगे आप? अगर करप्शन इंटरनल हुआ है, अब क्या आप कंपनी में अंदर जा सकते हैं? अगर करप्शन इंटरनल हुआ है, कर्मचारियों पर जो आरोप लग रहे हैं, अगर करप्शन इंटरनल हुआ है तो भाई आप अस्सी नंबर ले आओगे तो अंदर दूसरे के बयासी हो जाएंगे, अगर इंटरनल हुआ है। मैं कंफर्म नहीं कर रहा हूँ। इस वजह से जांच एक्सटर्नल होनी चाहिए। क्यों इंटरनल जांच हो? जब करप्शन इंटरनल है तो जांच इंटरनल क्यों? समझ रहे हैं? तो सब यूनाइट होना है, जितने भी स्टूडेंट हैं NCL के, जिन्होंने भी एग्ज़ाम दिया है, सब यूनाइट हो और जांच एक्सटर्नल हो, और थाने के लेवल पे ना हो कि भाई उस वहाँ का जो थाना लगता है वो जांच करेगा, तो भाई लोकल थाना जांच करता तो क्या निष्कर्ष निकलता सबको पता है, ठीक है। बड़े अधिकारी जांच करें, क्योंकि क्योंकि ये सेंट्रल की कंपनी है, ठीक है, छोटी मोटी कंपनी नहीं है, तो बड़े पुलिस अधिकारी इसकी जांच करें, ऐसा आप लोगों को करना है, ठीक है। और साथ ही साथ वहाँ के जो मेयर थे वो बोल रहे थे सीबीआई इंक्वायरी, ये बीजेपी के जो मेयर थे पूर्व, वो बोल रहे थे सिंगरौली के कि हम लोग सीबीआई इंक्वायरी की मांग करेंगे। अब वो करेंगे नहीं करेंगे वो तो सबको पता है क्या होगा नहीं होगा, ठीक है, लेकिन कम से कम आ, एसपी लेवल तक की जांच तो इसमें होनी चाहिए, ठीक है, क्योंकि थाने लेवल पे तो काम सब सिमट जाएगा, ठीक है, वहाँ इतना होगा नहीं कुछ जब तक इतना प्रेशर नहीं बनेगा। और प्रेशर तब बनेगा जब आप लोग अगेंस्ट द गवर्नमेंट खड़े होंगे, जब गवर्नमेंट को लगेगा कि जो यूथ है, यूथ है और यूथ पे गवर्नमेंट फोकस कर रही है, तो उनको, उनको अपना फोकस यहाँ करना पड़ेगा। अदरवाइज आप कितना भी चिल्लाते रहो उनको कुछ मतलब ही नहीं है। पॉलिटिक्स अच्छी भी होती है, पॉलिटिक्स बुरी भी होती है, डिपेंड आप पे करता है आप पॉलिटिक्स किसके लिए कर रहे हो, ठीक है। आप पॉलिटिक्स कर रहे हो अपने अच्छे के लिए, करप्शन के अगेंस्ट, बुराई के अगेंस्ट, तो आपको पॉलिटिक्स करनी पड़ेगी। आपको गवर्नमेंट के अगेंस्ट खड़ा होना पड़ेगा कि गवर्नमेंट नहीं करा रही है, क्योंकि गवर्नमेंट के अंडर ही आता है, ठीक है। ओके, तो आप लोग समझ गए होंगे कि आपको क्या करना है। कंक्लूजन इस वीडियो का बस इतना ही है कि NCL में अगर करप्शन हो रहा है तो उसकी जांच एक्सटर्नल हो, इंटरनल जांच एक भद्दा मजाक है स्टूडेंट्स के साथ, क्योंकि एलिगेशन जो लग रहे हैं वो इंटरनल NCL पे ही लग रहे हैं। तो फिर रिजल्ट क्या है सबके सामने है। एक फॉर्मेलिटी, जैसे एग्ज़ाम अगर फॉर्मेलिटी है, अगर करप्शन है तो एग्ज़ाम भी फॉर्मेलिटी होगा। अगर करप्शन साबित हो गए, नहीं होते होते बात अलग है जांच की, ठीक है, लेकिन जहाँ तक चांसेस हैं कि 90 प्लस इतनी कैंडिडेट्स ला रहे हैं तो करप्शन के चांसेस बहुत ज़्यादा बनते हैं, ठीक है। टफ पेपर में इतना ले आ रहे हैं बच्चे तो बहुत ज़्यादा बनते हैं, ठीक है। और इंटरनल करप्शन है तो इंटरनल जांच एक भद्दा मजाक ही होगी। तो आपको करना क्या है, यूनाइट होना है सबको, और सबको ये नहीं बोलना कि HEMM operator वाले बच्चे अलग चलेंगे, ठीक है। जितने लोग सिंगरौली पहुंच सकते हैं, क्योंकि बहुत से लोग साउथ साइड से जो स्टूडेंट थे सिविल वाले मेरे, वो साउथ साइड के थे, कोई आंध्रा का था, ठीक है, तो बहुत से स्टेट्स से थे, तो वो लोग तो इतना पा दूर नहीं आ सकते, ठीक है। लेकिन जो लोग सिंगरौली के आसपास हैं, सभी जिन्होंने एग्ज़ाम दिया है, केमिस्ट वगैरह सब जितनी भी पोस्ट है, वो यूनाइट हों और डिमांड करें कि टीसीएस जैसी कंपनी, टीसीएस एक, एक वेल नोन कंपनी है एग्ज़ाम कराने के लिए, ऐसी कंपनी एग्ज़ाम करवाए, ठीक है, ये डिमांड रखनी है, ना कि आप सब मिल के ज्ञापन दे आए, ज्ञापन दे आए, वो भी इंटरनल जांच हो, कुछ नहीं होने वाला जब तक एक्सटर्नल जांच नहीं होगी। इसके लिए आपको प्रेशर करना है कि एक्सटर्नल जांच हो, एक्सटर्नल जांच सीबीआई हो, सीबीआई नहीं तो कम से कम एसपी लेवल की तो जांच हो, ओके, तभी सब सबूत सबके सामने आएगा सच, ठीक है। बच्चे पागल नहीं हैं, सर्दियों में इतना दूर इतने पैसे खर्च करके पेपर दे के आते हैं, उसके बाद उनको पता चलता है कि वहाँ वही करप्शन हो रहा था, कोई ब्लूटूथ से नकल कर रहा है, आ, और कोई तो अपना, आ, कोई भी, कोई तो स्टूडेंट इतना कॉमन सेंस लगा लो आप, तो कोई स्टूडेंट सर्दी में निकल भी रहा है बाहर, तो स्टूडेंट्स ने कमेंट किया था कि बच्चे, एक बच्चे ने अपना जो है कॉपी है उसके सिर्फ जो 10 क्वेश्चन के गोले हैं वो, वो ही भरे थे, वो भी टीचर के कहने पे। आप सोच सकते हो इतनी सर्दी में कोई बच्चा बाहर एग्ज़ाम देने जा रहा है जिसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं है, और वो वहाँ पर उसको किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व ना करे। भाई नेगेटिव मार्किंग नहीं होती तो बंदा सौ अटैम्प्ट करता है सिंपली, क्यों उसे पता है कि नंबर तो कटना नहीं है। इतना कॉन्फिडेंस कि दस क्वेश्चन कर रहा हूँ मैं और मेरा सिलेक्शन हो जाएगा क्या? जिसको लगता है मेरा सिलेक्शन नहीं हो रहा वो भी सौ गोले भर देगा, नेगेटिव मार्किंग नहीं है, कॉमन सेंस। अगर ऐसा हो रहा है, क्योंकि मेरे पे तो मैसेज आए थे मेरे ग्रुप में, ऐसा हो रहा है, ठीक है, और उस बच्चे का जो रोल नंबर है वो भी शायद फॉरवर्ड हो रहा है, मैंने ध्यान नहीं करा उस पर, ओके। लेकिन ऐसे एलिगेशन है, क्योंकि ऐसे एलिगेशन तब लगते हैं जब इंटरनल हो कुछ, जब इंटरनल है तो ऑलरेडी सब कुछ सेट है, ठीक है, ये एलिगेशन है ना सारे, ओके। आ, तो एलिगेशन तो बहुत लगते हैं, लेकिन कंक्लूज़न ये है कि आपको एक्सटर्नल जांच करवानी है तभी सब कुछ सामने आने वाला है। अगर इंटरनल जांच होगी तो आप लोग को वो लोग जो शो कर देंगे वो मानना पड़ेगा, क्योंकि ना NCL के अंदर मैं जा सकता हूँ ना आप जा सकते हैं। जो जांच करेगा वो अधिकारी जा सकता है, वो एसपी का हो, आ, किसी भी लेवल का हो, ठीक है। जांच में सब लोग खींचेंगे, क्योंकि आप लोगों ने देख रखा है CBI arrest, NCL deputy GM, deputy GM यार कोई छोटा मोटा अधिकारी तो जीएम लेवल तक के अधिकारी जब करप्शन में संलिप्त हो सकते हैं तो यहाँ क्या चांसेस है। ये हिस्ट्री देखिए आप, हिस्ट्री देखिए NCL की, हिस्ट्री बताती है NCL की क्या चलता है। तो एक्सटर्नल जांच कराई और सीबीआई जांच हुई है, देखिए सीबीआई यानी कि आप करवा सकते हैं सीबीआई जांच, सीबीआई जांच करवाई जा सकती है और सीबीआई जांच करेगी तो जो जो आएगा लपेटे में सब जाएगी अंदर, ठीक है। तो सीबीआई जांच ऑलरेडी पहले हो चुकी है, तो आपको प्रेशर किस जांच का डालना है, सीबीआई जांच का डालना है, ठीक है। सीबीआई होगा नहीं होगा, नहीं होगा, अगर नहीं करते हैं कुछ नहीं है आपके हाथ में, आपके हाथ में एक ही तरीका है, जो आप कर सकते हैं वो तो करें, लेकिन मैं जो बोलता हूँ कि अगेंस्ट द गवर्नमेंट खड़े हों। गवर्नमेंट किस लिए है, क्या करप्शन करवाने के लिए? गवर्नमेंट आई थी इस नाम से हम लोग करप्शन नहीं करवाएंगे, ठीक है। तो आपको अगेंस्ट द गवर्नमेंट भी खड़ा होना है, जो आप कर रहे हैं वो तो ठीक है, आप अपना बाहर प्रदर्शन कर रहे हैं, ज्ञापन दे रहे हैं, वो भी ठीक है, अगेंस्ट द गवर्नमेंट भी खड़ा होना है, क्योंकि जहाँ आप गवर्नमेंट के अगेंस्ट खड़े होंगे वहाँ पॉलिटिक्स होगी, वहाँ मुद्दा बनेगा, तो वहाँ काम बनेगा, ओके। तो बस यही बातें हैं, ठीक है। और वीडियो बहुत लेंदी हो गया होगा। वीडियो के कमेंट्स में बहुत से लोग होंगे जो ज्ञान देंगे कि जांच ना कराई जाए, जो हुआ है वो सही हुआ है, जांच कराने से हो गई क्या, और ये लोग कौन होने वाले हैं जो ज्ञान देंगे आप लोग बखूबी जानते हैं, ठीक है। कौन लोग होंगे जो लोग ज्ञान देंगे कि जांच नहीं होनी चाहिए, आप लोग जानते हैं, आराम से समझ गए होंगे। मैं नाम नहीं लूँगा कौन से लोग होंगे, कौन लोग नहीं चाहेंगे कि जांच हो और सच्चाई सबके सामने आए, ओके। तो बस आवाज़ उठाइए अपनी, बस मेरा यही कहना था। और जो लोग सोचते हैं कि हम लोग क्या ही कर लेंगे आवाज़ उठा के, तो वो लोग क्या ही कर लेंगे जॉब लेके, जॉब भी क्या लेके आप क्या ही कर लोगे, ठीक है। तो जॉब भी छोड़ दो, ठीक है। जो लोग सोचते हैं ना हम लोग क्या ही कर लेंगे, हमको करना ही क्या है, तो जॉब भी करनी ही क्यों है? अपनी जॉब के लिए, अपनी नौकरी के लिए आवाज़ नहीं उठा सकते तो कब आवाज़ उठाओगे भाई?
ठीक है। तो बस जो लोग समझे वो आवाज़ उठाएं, जो नहीं समझे वो घर बैठे आराम से भूल जाएं, क्योंकि आने वाले एग्ज़ाम भी हैं, वहाँ भी अगर ऐसा होता है, वहाँ भी अगर आप आवाज़ नहीं उठाते हो तो सब भूल जाओ। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then be happy, keep learning and keep smiling.